Sas ne karvai 5 प्रेग्नेंट bahu se दिवाली की सफाई।
सुबह सुबह अनंत चतुर्वेदी सूट बूट पहने डाइनिंग टेबल पर आकर नाश्ता मांगते हैं।
अरे क्या बात है भोला, सुबह के नौ बज चुके हैं, अभी तक डाइनिंग टेबल खाली क्यों है? नाश्ता नहीं बनाया?
<laughs> दिल थाम कर बैठिए साहब, क्योंकि नाश्ता आज शोभना मैम साहब बना रही हैं। तभी आगे आगे शोभना देवी और पीछे पीछे घर के नौकर नाश्ता लाकर मेज पर परोसते हैं।
Good morning mister Chaturvedi.
<laughs> Good morning Shobhana ji, क्या बात है, आज पूरब से निकलने वाला सूरज पश्चिम से कैसे निकल गया? <laughs> आज तो आपने कमाल कर दिया, तरह तरह का खाना बनाया है, मटर पनीर, आलू के पराठे, पुलाव और ये स्पंज वाले रसगुल्ले, रबड़ी जलेबी। <laughs> क्या बात है, आज तो लगता है इसकी खबर अपनी अखबार के पहले पेज पर छपवाना होगा।
रहने दीजिए, इतना मक्खन मत लगाइए। वैसे भी ये सारा खाना मैंने अपने पांचों बेटों के लिए खास बनाया है। आज वो पूरे एक महीने बाद घर लौट रहे हैं। एक तो आप मेरे बच्चों को एक एक दो दो महीने के लिए मीटिंग के सिलसिले में जाने कितना दूर दूर भेज देते। इस बार तो मैंने भी ठान लिया, पांचों की शादियां करवाऊंगी मैं। मोना और शीतल की बेटियों को बहू बनाने का फैसला किया है मैंने। इस दिवाली पर मेरे भी घर में लक्ष्मी रहेंगी, मेरे भी घर आंगन में रौनक होगी। जितनी जल्दी शादी होगी उतनी जल्दी मैं दादी बन पाऊंगी और अगले साल पोता खिलाऊंगी।
लक्ष्मी कहलाने लायक एक भी गुण नहीं है इन लड़कियों में, जिनकी मां ही परकटी है, बेटी तो दो कदम आगे ही होंगी। हे भगवान, बस मेरे दिल की एक ही इच्छा है, मेरे घर में सुशील बहू आए जो इसे स्वर्ग से सुंदर बना दे।
तभी गले में माला डाले शोभना के पांचों बेटे अपनी पांच पत्नियों रेखा, पूजा, विधि, वैदेही, लक्ष्मी को लेकर आते हैं। पांचों की मांग में सिंदूर भरे और गले में मंगलसूत्र देखकर शोभना देवी गुस्से से लाल पीली हो जाती है।
प्रणाम माँ जी, हम पांचों को अपना आशीर्वाद दीजिए।
जैसे ही पांचों पांव छूती हैं तो सास पैर खींचते हुए खिसियाते लहजे में पूछती है,
खबरदार जो तुम पांचों ने मेरे पैर छुए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तुम पांचों खामोश क्यों खड़े हो? कौन है ये लड़की? देव, मैं कुछ पूछ रही हूँ।
माँ, ये पांचों हमारी धर्मपत्नी हैं और आपकी बहू हैं। हालात ऐसे थे कि हमको जल्दबाजी में शादी करनी पड़ी।
वाह मेरे लाल, इतनी जल्दी क्यों बता दिया अपनी माँ को? बच्चे पैदा कर लेते तब बता देते।
शोभना जी, अब गुस्सा थूक भी दीजिए। देखिए पांचों बहुएं कितनी प्यारी हैं, हमारे बच्चे खुश हैं और क्या चाहिए। बच्चों की खुशी में ही तो माँ बाप की खुशी होती है।
सास रूठे मन से पांचों की आरती करती है, लेकिन अंदर ही अंदर साजिश रच रही होती है।
इन पांचों ने मुझसे मेरा बेटा छीना है। कितने सपने देखे थे मैंने अपने पांचों बेटों के सर पर खुद अपने हाथों से सेहरा सजाऊंगी, धूमधाम से बारात लेकर जाऊंगी, बहू लाऊंगी, लेकिन इन पांचों ने मेरे सपनों पर पानी फेर दिया। अब मैं भी इन्हें खुश नहीं रहने दूंगी।
शोभना की पांचों बहुएं उसका दिल जीतने के लिए हर संभव जतन करती हैं, लेकिन फिर भी वो खफा रहती है और उनके किए कामों में कमियां निकालती है। अब गुजरते वक्त के साथ पांचों प्रेग्नेंट हो जाती हैं, जिससे ससुर पति फूले नहीं समाते और खूब नाचते गाते हैं।
ये पापा मैं पापा बन गया, हे पापा मैं पापा बन गया।
और मैं दादा बनने वाला हूँ। <laughs> अरे तुम बनोगी दादी शोभना हाँ? <laughs> खुश रहो, फूलो फलो बहुओ। भगवान तुम्हारे आने वाले बच्चों को लंबी उम्र दे और तुम्हें सेहतमंद रखे। देखो भाग्यवान, इस बार की दिवाली का त्योहार कितना खास रहेगा। हमारी बहुएं हमारे घर में चिराग जलाने वाली हैं।
लेकिन सास के मन में अपनी बहू के गर्भवती होने से जरा भी खुशी नहीं होती। इसी तरह से गुजरते महीनों के साथ बहुओं की पांचवां छठा महीना लग जाता है। अब हर घर में दिवाली की सफाई शुरू हो चुकी थी। इसी बीच ससुर और पांचों बेटों को किसी बड़ी मीटिंग के सिलसिले में दूसरे शहर जाना पड़ता है। तभी जाते वक्त शुभम कहता है,
माँ, हमारी पत्नियों का ख्याल रखना, थोड़े दिनों की बात है, हम दिवाली के दिन तक आ जाएंगे।
हाँ हाँ ठीक है शुभम, तुम जाओ, मैं आराम से बहुओं का ख्याल रखूंगी, आखिर सास हूँ।
लेकिन सास के मन में पांचों प्रेग्नेंट बहू के प्रति खटास भरे होने की वजह से वो घर के सारे नौकरों को काम से छुट्टी दे देती है।
लल्लू, भोला, रामू, ये लो पैसे और इस बार अपने गांव जाकर अपने परिवार के साथ दिवाली मनाओ।
लेकिन मालकिन, अभी तो दिवाली की सफाई भी नहीं हुई है, हम चले जाएंगे तो इतने बड़े बंगले को साफ सुथरा कौन करेगा?
वो सब हो जाएगा, तुम अपना सामान बांधो और जाओ।
सभी नौकरों को भेजकर शोभना गर्भवती बहुओं पर दिवाली की सफाई थोप देती है।
चलो चलो उठो राजकुमारियों, बहुत आराम फरमा लिया तुम पांचों ने, अब जरा हाथ पैर चला लो। जी माँ जी, बताइए ना, कोई काम है क्या? अरे काम ही काम है, दिवाली में गिनकर दिन बचे हैं और तुमने अभी तक साफ सफाई में हाथ भी नहीं लगाया। पर सासू माँ, घर में साफ सफाई के लिए तो इतने सारे नौकर चाकर हैं तो। अरे सारा काम नौकर चाकर ही करेंगे तो तुम पांचों क्या बैठी बैठी मोटी होगी? वैसे भी सारे नौकर दिवाली में अपने गांव गए हैं, सफाई तुम लोगों को करनी है। रेखा, पूजा, तुम दोनों ये घर में जितने भी जाले लगे इसे अच्छे से साफ करो। वैदेही, लक्ष्मी, तुम दोनों पूरे घर की धुलाई कर दो, एक एक टाइल दूध की तरह चमकना चाहिए। और विधि बहू, तुम मंदिर साफ कर दो।
बेचारी गर्भवती बहुएं बिना कोई गिला शिकवा जताए दिवाली की सफाई में लग जाती हैं। इधर सास अपने कमरे में बैठकर कटोरी भरकर काजू पिस्ते खा रही होती है।
अरे वाह, क्या मीठे मीठे काजू पिस्ते हैं, खाकर मजा ही आ गया। लेकिन अब तो अगले हफ्ते तक मैंने मेरी गर्भवती बहू से सफाई करके उनकी शामत ना ला दी तो उनकी सास नहीं, मैंने भी कच्ची गोलियां नहीं खेली।
बेचारी बहुएं सारा दिन भूखी प्यासी दिवाली की सफाई करने के चलते थककर चूर हो जाती हैं।
विधि, पूजा, मेरी तो कमर में लचक सी आ रही है, झुका भी नहीं जा रहा। सारा दिन हम सफाई करते रह गए, इसीलिए थोड़ी देर आराम कर लेते हैं।
बेचारी पांचों एक पल के लिए आराम करने बैठी हुई थी कि तभी शोभना देवी उनके पास आकर शक्ति बरतते हुए बोलती है,
अरे तुम पांचों की पांचों यहाँ पलंग तोड़ रही हो, रात के खाने की तैयारी नहीं करनी है क्या? करनी है माँ जी, लेकिन दिवाली की सफाई में हम सब बहुत थक गई हैं।
अरे ऐसे भी कौन सा तुम पांचों ने पहाड़ तोड़ दिया है जो इतने थकने का नाटक कर रही हो? हल्की फुल्की सफाई ही तो की है। कल तुम पांचों को रंग पेंट भी करना है और घर की सजावट भी बाकी है।
ये सुनकर बेचारी प्रेग्नेंट बहुओं का चेहरा मुरझा जाता है और मंझली बहू लक्ष्मी बोलती है।
माँ जी, घर की साफ सफाई तो ठीक था, लेकिन हम पांचों घर की रंगाई पुताई का काम कैसे करेंगी? आप तो देख रही हैं हमारे पैर भारी हैं। अच्छा होता आप अगर पेंट करने वाले को बुला लेती। एक तो तुम पांचों ने प्रेग्नेंट होकर खर्चा बढ़ा दिया, ऊपर से दिवाली घर की रंगाई पुताई तुमको ही करनी है, वो भी कल कल में। कल धनतेरस है, पर दो दिन बाद दिवाली, समझी? मुझे मेरा सारा घर सजा धजा हुआ चाहिए। आखिर तुम पांचों इस घर की बहू हो और घर को सुंदर बनाकर रखना बहुओं का परम धर्म होता है।
इस तरह से अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से शोभना बहुओं पर दिवाली की रंगोली पुताई का जिम्मा डाल देती है और उनके गर्भावस्था की दशा पर जरा भी तरस नहीं खाती। धनतेरस वाले दिन जहां घर में सास अपनी अपनी बहुओं को सोने की चीज बनवा रही होती हैं, तो वहीं शोभना अपने बहुओं से रंग पेंट करवाती है। अड़ोसी पड़ोसी उसकी ऐसी हरकतों को देखकर थू थू करते हैं।
हाय रे शोभना बहन, ये क्या तुम्हारी पांच बहुएं पेट से और तुम इतनी ऊंचाई पर चढ़कर पेंट करवा रही हो? इतने पैसे बचाकर कहाँ ले जाओगी?
पड़ोस की बातों को सुनकर शोभना पिनक जाती है।
ओ विमला, तुम अपने घर से मतलब रखो, मेरे घर में ताका झांकी करने की जरूरत नहीं है।
पड़ोसन को कड़वा बोलकर शोभना भगा देती है। तभी विधि लक्ष्मी सास के पास आती है।
माँ जी, घर की साफ सफाई हो गई, लगभग सजावट का सामान मंगा दीजिए। ये लो पांच सौ रुपए, इसी में तुम्हें पूरे बंगले की सजावट पूरी करनी है।
पांचों बहुएं जो कि जुगाड़ू थी, वो आम के पत्ते, अशोक के पत्ते इत्यादि और बाजार से थोड़ी सस्ते फूल, रंगोली के रंग वगैरह घर ले आती है और पूरी खुशहाली से घर की सजावट करते हैं। उनके अंदर इतनी सहनशीलता देखकर अब धीरे धीरे शोभना का दिल उनके प्रति पिघलने लगता है।
लक्ष्मी दीदी, देखो मैंने कितनी प्यारी रंगोली बनाई है दिवाली की फूलों से। विधि बहुत सुंदर लग रहा है रंगोली, लेकिन इसके बीच में दिए रख दो। रेखा, पूजा, सभी दरवाजों पर आम पत्तों का तोरण लगा दिया। हाँ जीजी लगा दिया, पर दीदी माँ जी को हमारी सजावट पसंद तो आएगी ना?
सास मुस्कुराते हुए हाथों में साड़ी, मिठाई, जेवर से लाकर पांचों को देते हुए कहती है,
दिवाली बहुत बहुत मुबारक हो मेरी पांचों बहुओं को।
अपनी सास की बोली में मिठास देखकर गर्भवती बहुओं की आंखें डबडबा जाती हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद माँ जी इस उपहार के लिए। बहू मेरे इस कड़े स्वभाव के लिए तुम पांचों मुझे क्षमा कर देना, लेकिन मेरे दिल में तुम पांचों के लिए कड़वाहट बसी हुई थी, लेकिन तुम पांचों की सहनशीलता, प्रेम, धैर्य को देखकर मैं तुमसे और ज्यादा रूठी नहीं रह सकती। मैं खुश नसीब हूँ जो मुझे बहू के रूप में साक्षात लक्ष्मी मिली है।
इसी के साथ शोभना अपनी पांचों बहू के साथ मिलकर लक्ष्मी पूजन करती है। उनके पति ससुर भी सास बहू के बदले हुए व्यवहार को देखकर दिल में ही खुशियां ही खुशियां सजती हैं।
अब सब खुशी खुशी घी के दिए जलाकर दीपावली मनाते हैं। <laughs> वैसे दोस्तों, आपके घर में दिवाली की सफाई शुरू हुई कि नहीं? हाँ, कमेंट में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा।